हेलो दोस्तों, आज देखते हैं अभाज्य गुणनखंड क्या होते हैं। तो अभाज्य गुणनखंड या प्राइम फैक्टर क्या होते हैं? ऐसी अभाज्य संख्याएँ जो उस संख्या की गुणनखंड हो। किस संख्या की? जिस संख्या के हम गुणनखंड निकाल रहे हैं। जैसे छः को हम लिख सकते हैं एक छः, ठीक है, तो एक और छः इसके गुणनखंड होंगे। ऐसे ही छः को हम लिख सकते हैं दो और तीन। यहाँ पर एक अभाज्य संख्या नहीं है, दो अभाज्य संख्या नहीं है, ये छः अभाज्य संख्या नहीं है, लेकिन यहाँ पे दो अभाज्य संख्या है, तीन अभाज्य संख्या है। तो अभाज्य गुणनखंड क्या होते हैं? अभाज्य संख्या जो उस संख्या की गुणनखंड हो। तो छः की जो अभाज्य संख्या है, जो उसे गुणनखंड है, वो क्या क्या है? दो है और तीन है। तो छः के जो अभाज्य गुणनखंड होंगे वो क्या होंगे? दो और तीन, ठीक है। मतलब ये अभाज्य अभाज्य गुणनखंड क्या होते हैं? अभाज्य संख्या होती है। जैसे हम लिखें पच्चीस के गुणनखंड क्या क्या हो सकते हैं? एक और पच्चीस हो सकते हैं, पाँच और पाँच हो सकते हैं, ठीक है। और क्या हो सकता है? और कुछ नहीं हो सकता। तो यहाँ पे इसके पच्चीस के गुणनखंड क्या क्या होंगे? एक, पाँच और पच्चीस। लेकिन इसमें अभाज्य गुणनखंड क्या होगा? पाँच, क्योंकि यहाँ पे यही अभाज्य संख्या है। जैसे अपन निकालें फोर्टी सिक्स के, छियालीस के निकालते हैं, ठीक है। तो इसे क्या क्या हो सकते हैं? ये हो सकती है, ठीक है, ये हो सकते हैं, उससे आगे कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो छियालीस के गुणनखंड क्या क्या होंगे? एक, दो और तेईस और छियालीस, ठीक है। तो इसके अभाज्य गुण गुणनखंड कौन कौन से होंगे? एक, दो, तेईस और छियालीस। लेकिन अभाज्य गुणनखंड अभाज्य गुणनखंड क्या क्या होंगे? दो और तेईस। तो अभाज्य गुणनखंड क्या होते हैं? ऐसी संख्याएँ जो उस संख्या की गुण, अभाज्य संख्याएँ जो उस संख्या की गुणनखंड हो। जैसे सवाल लेते हैं अपन, जैसे अपन निकालते हैं चौंसठ के गुणनखंड, ठीक है। तो चौंसठ के गुणनखंड निकालते हैं पूरे, दो बत्तीस, दो सोलह, दो आठ, तो कितने? एक दो तीन चार पाँच छः, तो चौंसठ का होगा ये। तो यहाँ पे इसका अभाज्य गुणनखंड क्या है? दो, मतलब एक ही होगा अभाज्य गुणनखंड। यहाँ पर चार नहीं बोल सकते अपन अभाज्य गुणनखंड, क्योंकि चार अभाज्य संख्या है ही नहीं।